जितनाथ भगवान की, आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की। तित्थयरम तित्थयरम केवलियम पढ़मे सिरसा विशुद्ध भावेण तित्थयरम भावे मिहु अप्पविसोहि कारणठम। यह तित्थयर भावना नाम का ग्रंथ है, जिसमें सोलह कारण भावनाओं का वर्णन गाथाओं के माध्यम से किया गया है। छह भावनाओं का वर्णन किया जा चुका है। आज हम सातवीं भावना पढ़ेंगे, जिसका नाम है पासुग परिचागदा भावना। क्या नाम है? हम्म। आप लोगों ने तत्वार्थ सूत्र के हिसाब से सोलह कारण भावनाओं के नाम सुने होंगे। उसमें आता है शक्ति तस त्याग तपसी। शक्ति के अनुसार त्याग करना और शक्ति के अनुसार ही तप करना, ये सोलह कारण भावनाओं में आता है और यही धारा मुख्य रूप से प्रचलित है। यहाँ पर आपको एक नया नाम पढ़ने को मिलेगा, जिसका नाम है प्रासुक परित्यागता भावना। यह भी उसी त्याग भावना का ही दूसरा नाम है, लेकिन यहाँ इसका नाम प्रासुक परित्याग से लिया है। यह तित्थयर भावना ग्रंथ पढ़ने से पहले आप इसकी प्रस्तावना पढ़ना, तो उसमें आपको इसके बारे में एक जानकारी मिलेगी कि सोलह कारण भावनाओं के विषय में दो धाराएं हैं, आचार्यों की दो परंपराएं हैं। एक परंपरा है तत्वार्थ सूत्र के अनुसार और एक परंपरा है षटखंडागम सूत्रों के अनुसार। जो तत्वार्थ सूत्र के अनुसार परंपरा चल रही है वो तो प्रचलित हो गई, क्योंकि तत्वार्थ सूत्र सबके लिए पढ़ने में सुनने में आने लगा, तो वो परंपरा प्रचलित हो गई। किंतु जब हम षटखंडागम सूत्रों को पढ़ते हैं तो उसमें एक और हमें इन भावनाओं के कुछ नामों में अंतर मिलता है।
तो उसी चीज को ध्यान में रखते हुए इस तित्थयर भावना ग्रंथ में वहाँ जो षटखंडागम सूत्र हैं उनमें उस त्याग भावना को प्राशुक परित्याग भावना के नाम से ही लिखा गया है। तो इसलिए यहाँ पर यह एक नया शब्द आया है ताकि लोग ये भी जान पाएं कि सिद्धांत सूत्र जो षटखंडागम आदि सूत्र हैं उन सूत्रों के अनुसार यह परंपरा इस त्याग को प्राशुक परित्यागता का नाम देती है। तो इसलिए यह प्राशुक परित्याग ये जो शब्द है यह आपको अगर कोई कहे पूछे तो आप कह सकेंगे कि यह षटखंडागम सूत्रों के अनुसार यह नाम हमने सीखा है। क्योंकि जब आप कुछ नया सीखोगे, नया पढ़ोगे तो नए तरह के प्रश्न भी लोग आपके सामने लाएंगे कि अब आप ये नई बात कहाँ से करने लग गए, है ना। तो कहना हम नया नया swadhyay करते हैं इसलिए नई नई बातें हमें पता पड़ती हैं। तो उसी नए swadhyay में कि आप लोग एक ही चीज को ध्यान में ना रखें, चूंकि तत्वार्थ सूत्र तो और बाद का ही है, षटखंडागम जो सूत्र हैं वो बहुत ही प्राचीन परंपरा है। तो वहां पर जो भाव छिपे हुए हैं उनको जब हमने सूत्रों को पढ़ा तो हमें लगा कि इसमें जो नयापन है इसको भी हमें समझ समाज के सामने या लेखक और जो पाठक होते हैं उनके सामने रखना चाहिए। तो इसीलिए इस solah karan bhavna ग्रंथ में ऐसा ये चैप्टर जो आ रहा है सातवां, इसका नाम पासुक परित्यागदा इसीलिए दिया गया। और इसमें त्याग भावना का ये जो क्रम है, अगर आप देखेंगे तत्वार्थ सूत्र में तो पहले तप का आ जाता है, फिर त्याग का आ जाता है। तो इन भावनाओं के क्रम में भी अंतर हमें षटखंडागम सूत्रों में दिखाई देता है। तो उसी के अनुसार यहाँ पर यह प्राशुक परित्याग भावना है। अब ये प्राशुक क्या चीज है, इसका त्याग क्या कहलाता है, ये सब चीजें इसी गाथाओं में आगे डिटेल में दी गई हैं। तो पहली गाथा जो कि इकतालीसवें नंबर की है, फोर्टी नाइन, तित्थयरण दिव्यवाणी अनंत संसार समुद्र सोस करी तित्थियराणम दाणम पासुव परित्यागदाणाम अब यहाँ समझा रहे हैं कि प्रासुक परित्याग किसे कहते हैं। हम्म? तिथियर दिव्यवाणी, पहले तो ये समझें कि तीर्थंकरों की जो दिव्य वाणी है वह अनंत संसार समुद्र सोस करी, अनंत संसार रूपी समुद्र को सुखाने वाली है। क्या कहा? तीर्थंकरों की दिव्य वाणी का जो पान करते हैं, उसमें जो आनंद लेते हैं, वह अपने अनंत संसार रूपी समुद्र को सुखा लेते हैं। हम्म? यानी अनंत संसार में जो हमने मिथ्यात्व आदि के माध्यम से कर्मों का बंध किया और जो हमने अपनी मिथ्या बुद्धि के माध्यम से अपनी संसार की परंपरा को आगे बढ़ाया, वह परंपरा सूखने लग जाती है। उस परंपरा में ब्रेक लग जाता है। किसके माध्यम से? तीर्थंकरों की वाणी में सिर्फ हम केवल एक इंटरेस्ट लाएं तो उससे ही ये होने लग जाता है। और धीरे धीरे जब इस तरह से इंटरेस्ट आता है तभी हमें कुछ चीज़ें अच्छी अच्छी सीखने में हमारा मन लगता है। तो जो लोग ये सोचते हैं कि हमें केवल पढ़ना ही अच्छा लगता है या हम केवल सुन ही पाते हैं, ग्रंथ ही पढ़ पाते हैं, हम कुछ आचरण में नहीं ला पाते हैं, कई लोग इस तरह से अपने मन में एक भाव रखते हैं कि हम कुछ कर तो पाते ही नहीं हैं, केवल हम सुन लेते हैं, पढ़ लेते हैं और इसके आगे तो हमारी कोई गति होती ही नहीं है, तो इससे भी कोई लाभ मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो वो लोग भी इस बात को ध्यान में रखें कि लाभ सुनने से, पढ़ने से भी मिलता है, क्योंकि जब तक आप सुनेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, तब तक आपके ज्ञान में, श्रद्धान में वो चीज़ें नहीं आएंगी जो आना चाहिए। प्रगति जो आगे होती है आचरण के रूप में, वो बाद में आती है। पहले हमारा ज्ञान और श्रद्धान मजबूत होना चाहिए और ज्ञान और श्रद्धान की मजबूती के लिए हमें इस तरह के ग्रंथों का पठन पाठन हमेशा करते रहने का भाव रखना चाहिए। तो जो ग्रंथ आगम की परंपरा के अनुसार हैं, तीर्थंकर भगवान की वाणी को बताने वाले हैं, उन ग्रंथों को पढ़ने पढ़ाने में अगर हमारी रुचि रहती है तो उससे भी हमारे लिए यह ज्ञान और श्रद्धान जो बनता है, यही हमें अनंत संसार को सुखाने का कारण बन जाता है। तो ऐसा नहीं समझना चाहिए कि हम अगर कुछ आगे ज़्यादा व्रत नियम संयम में नहीं बढ़ पा रहे हैं तो इसको पढ़ने से क्या होगा, इसको सुनने से क्या होगा, ऐसा जो लोग कहते हैं, ऐसी वो एकांत धारणा ना बनाएं, क्योंकि हमें सबसे पहले ज्ञान ही अर्जित करना पड़ता है।
चारित्र ज्ञान पूर्वक ही आता है, ज्ञान से ही श्रद्धान आता है। इसलिए हमें सम्यक ज्ञान की ओर झुकने का, सम्यक ज्ञान में अपना मन लगाने का हमेशा मन अपना बना करके रखना चाहिए। तो इसलिए ये swadhyay की परंपरा आवश्यक होती है और अच्छी परंपरा होती है, जिसके माध्यम से हम अपने मन में इस सम्यक ज्ञान की चीज़ों को अच्छे ढंग से समझ भी पाते हैं और धीरे धीरे जब समझते जाते हैं तो कभी श्रद्धा भी उस पर आती जाती है। तो इसलिए यहाँ कहा है कि तीर्थंकरों की ये जो दिव्यवाणी है, यह जब इतना बड़ा हमें लाभ देती है तो इसीलिए तिथ्यराणम दानम, तीर्थंकरों का जो ये दिया गया दान है, ये क्या कहा यहाँ ये? हाँ, तीर्थंकरों ने हमें क्या दिया? जो दिया जाए उसी का नाम दान होता है। क्या समझे? जो दिया जाए उसी का नाम दान है। तो आपने जो दिया वो ही दान कहलाता है। अब वो दान कोई वाणी से दे रहा है, उपदेश से दे रहा है, वो भी दान है। आप लोग एकांत रूप से ये समझते हैं कि जो हम किसी को धन दे देते हैं उसी का नाम दान है, किसी को हम आवश्यक वस्तुएं दे देते हैं उसी का नाम दान है, किसी को हम आहार पानी इत्यादि दे देते हैं उसी का नाम दान है। लेकिन दान किसका नाम है? जो दिया जाए उसका नाम दान है, है ना। इसीलिए जब आपसे कभी पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, जब देखता हूँ मैं किसी के पास कुछ देने को नहीं होता है, तब कहना पड़ता है भाई कुछ नहीं दे सकते, एक स्माइल ही दे दो। <laughs> ये भी एक दान है ना। तो जो दिया जाए उसका नाम दान है। तो जिस हर आदमी के पास कुछ ना कुछ देने को होता है, है ना। अगर आप किसी को अपनी सहानुभूति भी देते हैं तो वो भी एक दान कहलाता है। समय पर वो भी एक आवश्यक होता है। हुँ? कोई आदमी बीमारी से ग्रस्त हो, किसी भी तरह की पीड़ाओं में पड़ा हो, अगर आप उसके लिए केवल उससे बातचीत कर लें, उसको अच्छे से कोई मोटिवेशन दे दें, उसको अच्छी बातें कोई बता दें, सिखा दें, तो वो भी उसके लिए दान है। ये आप सीखें यहाँ से, है ना। तो ये दान है। इसीलिए यहाँ पर कहा गया कि ये जो प्राशुक परित्यागदा माने प्राशुक परित्यागता, ये क्या वस्तु है? तो तीर्थंकरों के द्वारा दिया गया जो दान है उसी को प्राशुक परित्याग कहा जाता है। क्या है, समझ में आया? तीर्थंकरों के दिया द्वारा दिया गया दान माने जो चीजें तीर्थंकर देंगे या तीर्थंकर की तरह और भी ऋषि मुनि उन चीजों को देंगे, माने यहाँ पर मुख्य रूप से हमें अब क्या समझ में आ रहा है धीरे धीरे कि जो हमें उपदेश दिया जा रहा है, जो हमारी आत्मा के हित के लिए उपदेश है, उसका नाम दान है।
है ना। तो गृहस्थों के लिए तो दान वो होता है मुख्य रूप से आहार दान, औषधि दान, उपकरण दान, आवास दान, है ना। लेकिन इससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण दान कौन सा होता है? ये जो हमें ज्ञान मिलता है तीर्थंकरों की वाणी के माध्यम से, जो हमको उपदेश मिलता है, उस उपदेश का जो हमें ग्रहण करने का भाव आता है और वो जो उनकी तरफ से मिलता है, उसका नाम यहाँ पर प्रासुक परित्याग दान कहलाता है। तो अब समझ में आया? यानी तत्वार्थ सूत्र की परंपरा को हम देखेंगे तो दान के रूप में वो परंपरा आगे बढ़ाने के लिए है। त्याग का मतलब होता है त्यागो दानम। त्याग की परिभाषा क्या आती है? हाँ, मतलब कि त्याग माने दान होता है। लेकिन वो परंपरा मुख्य रूप से देखें तो वो गृहस्थों की अपेक्षा से हम समझ सकते हैं। लेकिन इन षटखंडागम सूत्रों में जो प्रासुक परित्याग शब्द दिया है, ये दिया है मुख्य रूप से जो निर्ग्रंथ श्रमण देते हैं उसका नाम दान कहा गया है, है ना। तो भगवान को भी निर्ग्रंथ श्रमण कहा जाता है, हम्म, वो भी निर्ग्रंथ हैं और वो भी श्रमण है। श्रमण परंपरा इसीलिए कही जाती है, है ना। समण मुहग्गद मट्ठम, पंचास्तिकाय में आचार्य कुंदकुंद देव लिखते हैं कि श्रमण के मुख से निकला हुआ अर्थ, अर्थ ज्ञान माने पदार्थों का ज्ञान, तो यही ज्ञान हमारे लिए आगे पंचास्तिकाय के रूप में, अनेक द्रव्य तत्वों का निर्णय करने के रूप में आगे आता है। तो ये किसके मुख से निकला? तो समण मुहग्गद मट्ठम, श्रमण के मुख से ये निकला हुआ ज्ञान है। श्रमण माने वहां पर तीर्थंकर भगवंतों को श्रमण कहा गया है। तो बहुत से लोग नहीं समझ पाते श्रमण परंपरा का मतलब क्या हुआ, जो तीर्थंकरों की परंपरा है उसको श्रमण परंपरा कहते हैं। तो उन्हीं तीर्थंकरों की परंपरा में जो आचार्य हुए, श्रुत केवली हुए, हो रहे हैं और आगे मुनीश्वर हो रहे हो रहे हैं, ये जो सब हैं, ये सब श्रमण परंपरा इसीलिए कहलाती है। हुँ? तो निर्ग्रंथों की, दिगंबरों की जो परंपरा है वह श्रमण परंपरा कहलाती है। तो उन्हीं श्रमणों के द्वारा दिया गया जो दान है, माने उनके मुख से निकला हुआ जो पदार्थों का वर्णन है, तत्वों का ज्ञान है, वो हमारे लिए सबसे बड़ा क्या है, ग्रहण करने योग्य वस्तु है और वही दान सबसे श्रेष्ठ दान है, इसलिए उसको प्रासुक कहा गया है। प्रासुक का मतलब जानते हो? आ? अब देखो, वो शब्द आपके लिए आहार आदि के संबंध में लगता है, प्रासुक आहार, प्रासुक फल, प्रासुक सब्जियां, आ? माने जब आपने उसको बिल्कुल जीव से रहित कर दिया तो वो प्रासुक कहलाता है। लेकिन यहां प्रासुक का मतलब क्या है? जो बिल्कुल निर्दोष हो, जिसमें कोई भी तरह की हाँ दोष ना हो, कोई भी जिसमें हिंसा हो ही ना, और जिसमें कोई जीवों का कोई वध आदि ना हो, ऐसा जो उपदेश है वो वस्तुतः सबसे अच्छा प्रासुक उपदेश कहलाता है।
है ना। तो इस उपदेश को, तीर्थंकरों की वाणी को, इस जिसके माध्यम से हम सम्यक दर्शन आदि को समझते हैं, इसको प्रासुक परित्याग कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये प्रासुक परित्याग इसका नाम है। तो पहली गाथा में हमने यहां पर अभी इतना समझा कि ये प्रासुक परित्याग का संबंध तीर्थंकरों से जुड़ा है और तीर्थंकरों के द्वारा दी गया दिया गया जो दान यानी उपदेश आदि है वह सब हमारे लिए प्रासुक परित्याग के रूप में है और उसको ग्रहण हमें करना चाहिए। तो उसी को हम यहाँ पर हिंदी के चार लाइनों के पद्य के माध्यम से पढ़ते हैं, तो उससे और आपके अंदर भाव स्पष्ट हो जाएगा। दान मिला है महाजनों से, तीर्थंकर का ज्ञान मिला, इस अपार संसार सुखाने जिन वाणी रस पान पिला। दिव्य पुरुष के दिव्य वचन ही दिव्य दान है, ग्रहण करो। पर पीड़ा हिंसा बिन प्राशुक त्याग वचन का श्रवण करो। हम्म, ये प्राशुक कहलाता जिसमें कोई दूसरों को पीड़ा ही न हो। आप जो प्रासुक करोगे उसमें तो एक इंद्रिय जीवों को भी पीड़ा होगी, लेकिन भगवान की इस वाणी के माध्यम से किसी को भी कोई पीड़ा नहीं होती। तो दूसरों की पीड़ा के बिना, हिंसा के बिना जो होता है वही प्रासुक त्याग रूप ये वचन कहलाते हैं। जो उन्होंने अपने वचन दिए हैं उन्हीं वचनों को हम यहाँ पर प्रासुक त्याग वचन के रूप में ग्रहण कर रहे हैं और इसीलिए यहाँ कहा गया कि उनका हमें श्रवण करना चाहिए। अब ये भी बताया जाता है आगे कि वह प्रासुक का परित्यागी कौन हो सकता है। एक तो ये तीर्थंकर महाश्रमण हो गए, इनको महाश्रमण कहा जाएगा। और फिर जो है आगे कौन प्रासुक को परित्याग कर सकता है, ये आगे की गाथा नंबर पचास में बताते हैं। जो पासु अम ही भुंजदि पासुगमग्गेण चरदि सावेखम तस्साहुस्यवैणम पासुग परित्यागदाणाम। कहते हैं जो पासुगम ही भुंजदि, जो हमेशा प्रासुक ही भोजन करता हो। कैसा? जिसका नियम हो प्रासुक ही लेना है। और पासुक मग्गेण चरदि, और हमेशा प्रासुक मार्ग से चलता हो। हम्म?
सावेखम माने जो अपेक्षा से सहित होकर के चलता हो, यानी चलने में भी कुछ अपेक्षा होनी चाहिए। तो यहाँ दो चीजें दी हैं कि प्रासुक भोजन करने वाला, आप देखेंगे कि जो साधु होते हैं उनके लिए नियम ही होता है कि वो हमेशा प्रासुक भोजन ही करते हैं। कोई भी चीज ऐसी कुछ हो जो कि प्रासुक ना हो तो वह उसका कभी ग्रहण नहीं करते हैं। इसीलिए जो भी सब्जियां हैं या फल हैं कभी भी वो कच्चा नहीं खाते हैं, है ना। जैसे आप लोगों में कच्चा खाने की आदत होती है, कुछ चीज़ें होती हैं जो कच्ची ही अच्छी लगती हैं आप लोगों को। हम्म हाँ हाँ, कोई भी चीज़ है, चाहे सेब हो चाहे केला हो, कई तो सब्जियां भी होती हैं लोग कच्ची चबा जाते हैं, हैं? कईयों को तो सेंगरी वेंगरी भी कच्ची अच्छी लगती है <laughs> मटर है, सब कुछ कच्चा ही जो है अच्छा लगता है। तो इस तरह से श्रावक तो खा सकता है, है? लेकिन उसमें भी प्रतिमाधारी श्रावक हो जाते हैं, उनकी भी प्रासुक है, ग्रहण करने वाली जो प्रतिमा आ जाती है, तो उस प्रतिमा तक जो नहीं पहुंचते हैं वो उसका सेवन कर सकते हैं, लेकिन जो उस प्रतिमा को ले लेते हैं तो फिर वह भी कभी भी कच्ची चीजों को नहीं खाते हैं, है ना। कोई भी चीजें, मूल फल शाक शाखा करीर कंद प्रसून बीजानी नामानी अत्ति सचित्त विरतो दया मूर्ति, ऐसा रत्नखंड श्रावकाचार में लिखा है कि कोई भी चीजें जो मूल है, चाहे फल है, शाक है, शाखाओं पर लगने वाली चीजें हैं, कुछ भी ना आमानी, आम बोलते हैं कच्चे को, जो कच्चे को नहीं खाता वो सचित्त विरत प्रतिमा को पालन करने वाला कहलाता है, उसको दया की मूर्ति कहा गया है। सचित्त विरतो दया मूर्ति। तो इसलिए श्रावक जो होता है वह भी अपने आचरण को धीरे धीरे संभालता चला जाता है। इसी का नाम है प्रतिमाओं का ग्रहण करते चले जाना, है ना। तो उसके लिए तो जो तब होता है, तो जो कोई भी प्रासुक भोजन करेगा तो उसके वचन भी प्रासुक होंगे। यहाँ ये संबंध समझना चाहिए, है ना। प्रासुक भोजन करने का मतलब आप निर्दोष भोजन करते हैं तो निर्दोष ही वचन होना चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि जो प्रासुक को भोजन करने वाला साधु होगा और वह प्रासुक मार्ग से ही हमेशा आचरण करता है, माने हमेशा जो है जीव जंतुओं से रहित मार्ग पर ही चलता है। अगर मार्ग में जीव जंतु होते भी हैं तो उन्हें बचा करके चलता है, देख करके चलता है। हम्म एक और अच्छी चीज है सावेखम, माने अपेक्षा से सहित होकर के चलता है। अपेक्षा से सहित होने का मतलब यह है कि बिना वजह घूमना फिरना अपेक्षा से रहित कहलाता है। हम्म, अपेक्षा क्या है? हमें तीर्थ यात्रा करने जाना है तो क्या हो गया? ये अपेक्षा हो गई। हमें भगवान की वंदना करने जाना है, ये क्या हो गई? अपेक्षा हो गई। हमें किसी के घर में प्रासुक भोजन ग्रहण करने के लिए, भिक्षाचर्या के लिए जाना है, ये क्या हो गई? ये अपेक्षा हो गई। तो साधु हमेशा किसी ना किसी अपेक्षा, जिसे हम कह सकते हैं अपना प्रयोजन, कोई ना कोई उद्देश्य लेकर के चल रहा हो, है ना। बिना कारण के जैसे आप लोग अपनी बालकनी में घूमते रहते हैं, है ना, या अपनी छतों पे घूमते रहते हैं, ऐसा जो है घूमने फिरने का काम साधु का नहीं होता है, है ना। कुछ प्रयोजन होना चाहिए कि आप क्या देखने के लिए जा रहे हैं, क्या भ्रमण करने का आपका उद्देश्य है, है ना। तो वो प्रयोजन सहित चलना, तो साधु को चलना भी प्रयोजन सहित होता है। हम्म, इसलिए जो है सुबह सुबह वॉक कर लो महाराज को, जॉब जॉब कर लो, ये सब महाराज नहीं कर सकते, वो कुछ प्रयोजन होगा तो जाएंगे, है ना। तो वो अपनी निहार की क्रिया के लिए जा सकते हैं, अपने भगवान के दर्शन, चैत्यालय आदि की वंदना करने के लिए जा सकते हैं, तो उस अपेक्षा से जाते हैं। हम्म, तो इसलिए ये ध्यान रखो कि आप लोगों की संगति में आकर के साधु भी बिगड़ ना जाएं। <laughs> इसलिए श्रावकों को भी ये ज्ञान होना चाहिए कि श्रावक तो बेवजह आजकल खूब घूमते हैं सुबह सुबह सब कॉलोनियों में, है ना। तो ऐसे जो है बेवजह घूमने का काम देखा जाए तो वो साधुओं का नहीं होता है, ठीक है ना। आपको चलना है, चलिए एक शहर से दूसरे शहर चलिए, एक गांव से दूसरे गांव चलिए, लंबी लंबी वॉक कीजिए, आठ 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 किलोमीटर की, दस दस किलोमीटर की, जो भी है शक्ति है तो चलो एक किलोमीटर की कीजिए, दो किलोमीटर कीजिए, लेकिन कुछ पर्पज के साथ होनी चाहिए, है ना। तो मतलब वॉकिंग विद पर्पज, तो ये जो होगा वो साधुओं के साथ होगा, और आपका बस वहीं के वहीं वहीं के वहीं चार चक्कर लगाते रहोगे तो ये जो है इस तरह का ये निरपेक्ष, हम्म, ये श्रावक के लिए चलता है। तो ऐसे ध्यान में रखें कि साधु हमेशा प्रासुक मार्ग से चलता है, प्रासुक ही भोजन करता है। ऐसे साधु के वचनों को भी प्रासुक परित्यागता का नाम दिया जाता है, है ना। तो साधु के ही वचन प्रासुक परित्याग कहलाएंगे, है ना। जो मुनि महाराज हैं या आचार्य आदि हैं वो सभी साधु ही होते हैं, और उन्हीं साधुओं के जो उपदेश हैं, वचन हैं, उनको यहाँ पर प्रासुक परित्याग के रूप में कहा गया है। तो अब ये आपको धीरे धीरे क्लियर हो रहा है कि प्रासुक परित्याग कहाँ से शुरू हुआ था।
तीर्थंकरों की वाणी से। और फिर अब हम कहाँ तक आ गए? साधुओं के उपदेश तक आ गए, है ना। ये सब प्रासुक परित्याग का क्रम चल रहा है, क्योंकि साधु भी वही बताएंगे जो उन्होंने अपने पूर्व आचार्यों से, पूर्व गुरुओं से सीखा, वो भी वही बताएंगे जो उनसे पहले के गुरु आचार्य हुए उनसे सीखा। तो वो कुल मिलाकर के जो तीर्थंकरों की वाणी चली आ रही है वो उसी की राह पर चलने वाले वो साधु होते हैं। तो वह वही उपदेश देते हैं जो ग्रंथ आदि साधुओं के द्वारा उन्होंने अपने गुरुओं से सीखे गए। इसलिए यहाँ पर साधु के वचन भी प्रासुक परित्याग के रूप में कहे गए, माने साधु को यहाँ पर त्याग करने का और त्याग की भावना करने का यहाँ पर मुख्य जो है उद्देश्य बनाया गया है ना। तो इससे आप समझ सकते हैं कि तत्वार्थ सूत्र के अनुसार जो त्याग है वो और यहाँ पर जो प्रासुक परित्याग है वो, उसमें बहुत एक बड़ा अंतर हमें समझ में आता है। हम्म क्योंकि वो त्याग जो है दान के रूप में ही समाप्त हो जाता है और वो केवल गृहस्थों की अपेक्षा से हो जाता है, लेकिन ये जो प्रासुक परित्याग है ये भावना मुख्य रूप से साधु ही कर पाते हैं। ठीक है, तो इसी को पढ़ते हैं। जो साधु प्रासुक खाता है जिह्वा वश में रखता है, जो प्रासुक पथ पर चलता है दया हृदय में रखता है, उस साधु के वचनामृत ही मोह महाविष शमन करें, ज्ञानामृत देने वाला ही प्रासुक त्यागी नमन करें। तो साधु का जो दान है वो क्या कहलाएगा? ज्ञान रूपी अमृत को प्रदान करना, है ना। तो सबसे बड़ा दान ज्ञान दान हो जाता है। हम्म ज्ञान ही सबसे बड़ा अमृत कहा गया है। भोजन अमृत नहीं होता है, ज्ञान अमृत होता है। हम्म तो ज्ञान रूपी अमृत जो होता है वो आत्मा में चिपकता है, वो आत्मा का विषय होता है, और जो भोजन होता है वो हमारे शरीर का विषय होता है। तो जो हमारी आत्मा को पुष्ट करे, आत्मा को बल दे, वो ज्ञान रूपी अमृत साधुओं के वचन, जिसके माध्यम से हमें अपने आत्म तत्व का, निज पर का विवेक प्रकट होता है, वह वचनामृत ही हमारे लिए प्रासुक त्याग के रूप में कहा गया है, है ना। तो ऐसे वचनों का देने वाला जो कार्य है इसी का नाम प्रासुक परित्याग अब हमें समझ लेना चाहिए। अब आगे कहते हैं, चाये सुमा चाओ दाणम रयणत्तयस्स धम्मस्स साहूणं तम कज्जम पासुग परिच्चागदाणाम। इन गाथाओं में, इस चैप्टर में अंत का जो पद है वो सबका एक जैसा है ना, पासुग परिच्छागदा नाम है। फिर और कहते हैं कि चागेसु महाचाओ। हम्म देखो त्याग को प्राकृत में चाग कहा जाता है, है ना, और गा की जगह आ भी बन जाता है और या भी बन जाता है। तो चा अ और चाय ये सब जो है त्याग का नाम है। सुन रहे हो? हाँ, समझ में आ रहा ना? तो चायो चाओ चागो ये सब त्यागों के अर्थ में आ जाता है। आगे समझ में? तो त्याग का नाम है ये। हम्म एक कुछ लोगों ने एक चागो बनाया है, चागो <laughs> है ना। तो वो चागो का मतलब क्या हुआ? त्यागो। <laughs> आ गया समझ में, है ना। तो क्या त्यागो? जो आप गलत सेवन करते हो, है ना, उसको त्यागो, इसलिए उसका नाम क्या है? चागो। तो यहां पर यही बताया जा रहा है, त्यागों में भी महात्याग, चायेसु महाचाओ क्या कहलाता है? रैणत्रयस्य धम्मस्य दानम, यानी रत्नत्रय रूप जो धर्म है उसका दान ही सभी त्यागों में महात्याग महादान कहा गया। हम्म? तो जो लोग इस ग्रंथ को पढ़ते हैं वो समझ नहीं पाते, महाराज रत्नत्रय का त्याग क्या होता है? रत्नत्रय के त्याग का मतलब रत्नत्रय का जो उपदेश दिया जा रहा है, उसका जो दान दिया जा रहा है, उसी को यहाँ पर रत्नत्रय रूपी धर्म को त्याग के साथ जोड़ा गया है ना। तो रत्नत्रय को छोड़ने का नाम त्याग नहीं है। <laughs> रत्नत्रय का उपदेश जो देता है वो रत्नत्रय का दान दे रहा है, उसी के लिए कहा जाएगा कि वो रत्नत्रय रूपी धर्म को त्याग रहा है, है ना। तो ये भाषांतर के रूप में हमें इसको ऐसे समझना चाहिए कि रत्नत्रय रूपी धर्म का उपदेश का दान ही क्या है? प्राशुक परित्याग है। ठीक है, तो वही यहां लिखा है कि रत्नत्रय रूपी धर्म का दान त्यागों में महात्याग है।
समझ रहे हैं? तो जो लोग नए श्रावक हैं और जो ये नया भाषा में ये नया चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो वो इस चीज को ढंग से समझ लें, है ना, क्योंकि इस चीज में बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं जब ये कोई ग्रंथ पढ़ते हैं कि महाराज बाकी सब समझ में आता है, ये क्या लिखा है। रत्नत्रय के त्याग की भावना या रत्नत्रय के त्याग को धर्म कैसे कहा जाएगा, रत्नत्रय के त्याग का मतलब यहाँ क्या हुआ? तो अब आपको समझ में आ गया, केवल रत्नत्रय का जो उपदेश देना है उसी का नाम है रत्नत्रय का दान। उसी दान को हम त्याग के साथ कह देते हैं। तो इसलिए ये सभी त्यागों में महात्याग है, बड़ा त्याग है, माने जो आपको रत्नत्रय का उपदेश दे, सम्यक दर्शन का, सम्यक ज्ञान का, सम्यक चारित्र का जो आपको उपदेश दे और बार-बार आपको उसी सम्यक दर्शन आदि के मार्ग पर लगाए, तो उसका वह सबसे बड़ा त्याग कहलाएगा। हम्म, त्याग क्या है? वो जो अपनी शक्ति लगा रहा है जो वचनों को देने के लिए, वो उसका त्याग है। लेकिन वह अपने त्याग से दूसरों को सम्यक दर्शन आदि का ग्रहण करा रहा है कि आप भी सम्यक दृष्टि बने, आप भी सम्यक दर्शन को ग्रहण करें। सम्यक दर्शन, ज्ञान, चारित्र, ये जो रत्नत्रय है, इसी का नाम धर्म है और इसी धर्म को आप ग्रहण करें। तो इसलिए सम्यक दर्शन आदि को ग्रहण करना जिनके माध्यम से होगा, उनके द्वारा जो वचन दिए जा रहे हैं वो वचन उसके लिए त्याग के रूप में कहे जाएंगे, क्योंकि वो वचन छोड़ रहा है, है ना, वो दान दे रहा है, वो अपना समय, अपनी शक्ति, अपना ज्ञान सब कुछ उसी में लगा रहा है। तो इसलिए वह सबसे बड़ा त्याग कहलाता है, है ना। तो आप लोग जो पढ़ते हैं, सुनते हैं, ऐसा नहीं कि केवल बस एक कान से सुना दूसरे कान से है, निकाल लिया। तो ऐसा सुनना कोई भी तरह का भाषण हो सकता है। हम्म? भाषण में और उपदेश में अंतर होता है। भाषण तो एक कान से सुने जाते हैं, दूसरे कान से निकाल दिए जाते हैं। उपदेश ऐसा नहीं होता है। उपदेश जो है सुनकर के ग्रहण करने के लिए होता है कि हम इसमें क्या अपने लिए है जो हम अपने पास में रख लें, अपने को याद रखें, अपने ऐसा आचरण करें, अपने ऐसी भावना करें, इसका नाम होता है उपदेश। इसलिए भाषण में और उपदेश में अंतर समझना चाहिए। भाषण तो नेता लोग देते हैं, है ना, कोई भी तरह के लोग जो है जो अपना कुछ भी बोलते रहते हैं, वो सब क्या कहलाता है? हाँ, मंचों पे खड़े खड़े होकर के जो दिया जाता है वो सब क्या होता है?
भाषण, है ना। तो भाषण अलग चीज हो गई और उपदेश अलग चीज हो गई। उपदेश जो होता है, उप माने होता है निकट तक, जो देश ना पहुंचे उसका नाम होता है उपदेश। जो हमारे हृदय तक निकट तक पहुंचे उसको उपदेश कहते हैं। तो इसलिए कभी भी यूं नहीं सोचना चाहिए मुनि महाराज भाषण दे रहे हैं, है ना। हाँ, कुछ लोग नहीं जानते हैं, अनजानी जगहों पर जब हम कभी पहुंचते हैं तो महाराज थोड़ा भाषण आपका भी हो जाए, <laughs> है ना। तो उन्हें ये पता नहीं होता है कि ये भाषण नहीं है, ये क्या है, ये उपदेश है। तो उपदेश जो होता है वो हितकारी होता है। भाषण जो होता है वो अपना मतलब का होता है, अपने लिए होता है, हम्म? अपनी वोटिंग बनाना है, अपनी पार्टी की बढ़त करना है, तो उसके लिए भाषण होते हैं। ये जो उपदेश होते हैं सब जीवों के हित के लिए होते हैं। जो भी इसको सुनेगा, समझेगा, अपनाएगा, सबका हित होगा। इसलिए साहूणम तम कज्जम, ये कार्य जो है मुख्य रूप से साधुओं का ही कार्य रहता है। हुँ? उन षटखंडागम सूत्रों की जो टीका है, जिसे हम धवला टीका कहते हैं, आचार्य वीरसेन महाराज जी की, तो उसमें उन्होंने लिखा है कि ये काम साधुओं जनों का ही है, माने गृहस्थों का कार्य नहीं है। रत्नत्रय का दान देना ये कौन कर सकता है? साधु कर सकते हैं। माने जो श्रमण होंगे वही रत्नत्रय का दान दे सकते हैं, गृहस्थ रत्नत्रय के दान का अधिकारी नहीं है। ये बात अलग है कि आज सब गृहस्थ सब कुछ कर रहे हैं, समझ आ रहा है, मतलब सम्यक दर्शन भी दे रहे हैं, सम्यक ज्ञान भी दे रहे हैं, और हमने तो अब ऐसा भी देख लिया कि सम्यक चारित्र भी दे रहे हैं, है ना। तो देने का काम सब कर रहे हैं, बड़े बड़े आश्रम बन गए हैं, वो खुद भी गृहस्थ हैं और दूसरे गृहस्थों को मतलब उसी तरह से अपने पास में रख करके, अनेक बच्चों को बच्चियों को रख करके धर्म के यही उपदेश आदि के माध्यम से उनको लगाए रखते हैं। लेकिन वस्तुतः देखा जाए तो ये काम किसका है? साधुओं का है, है ना। तो जो गृहस्थ हैं खुद, वो किसी दूसरे को धर्म की शिक्षा देकर के धर्म के मार्ग का एक कथन तो कर सकते हैं, लेकिन उनको जीवन भर उसी धर्म के आचरण पर लगाए रखने के लिए ये उनके अधिकार की बात नहीं है, और इस तरह के जो आचरण करेंगे तो उससे उनका कुछ भला भी होने वाला नहीं है। तो ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो इस तरह के कार्यों में लगे रहते हैं। तो वह मार्ग जो होना चाहिए वो साधु के टच से होना चाहिए, साधु के उपदेश से होना चाहिए, साधु के द्वारा कहीं ना कहीं वो व्रत आदि का, संकल्प आदि का वह नियम होना चाहिए, तभी जाकर के वह मार्ग वह साधु से जुड़ेगा, और साधु से जुड़ेगा तभी वो रत्नत्रय का मार्ग कहलाएगा। तो जैसे एक गृहस्थ है, अब एक गृहस्थ ने जो है ना अपना मान लो दस, बीस, पचास लोगों का एक ग्रुप बना लिया, है ना। अब सब उसमें सम्यक दर्शन ये होता है, सम्यक ज्ञान ये होता है, है? और एक तरह से कुछ आचरण की पद्धतियां बना ली, अपना एक आश्रम बना लिया, आचरण की पद्धतियां बन गई। अब सब वहां पर ऐसे धर्म ध्यान कर रहे हैं, सब कहते हैं धर्म कर रहे हैं, धर्म कर रहे हैं, लेकिन उनका साधुओं से कोई जुड़ाव नहीं है। वो बनाया ही इसीलिए गया है कि साधुओं से ये दूर रहें। आत्म ध्यान करो, आत्म साधना करो, आत्म साधना करो। अब ऐसी आत्म साधना आप कहीं कुछ कर भी लेंगे तो भी वो रत्नत्रय रूप साधना नहीं कहलाएगी, क्योंकि वो काम रत्नत्रय को देने का काम साधु के माध्यम से ही होगा। आपने अगर कुछ इस तरह से लोगों को जोड़ करके कोई अपना ग्रुप बना भी लिया, कोई आश्रम बना भी लिया, तो उससे सम्यक दर्शन आप चर्चा तो करोगे, पढ़ोगे, सीखोगे, लेकिन वो सम्यक दर्शन तब तक नहीं होगा जब तक कि आप साधु से उस सम्यक दर्शन को वास्तव में नहीं समझोगे, साधु की श्रद्धा के साथ में साधु के पास नहीं पहुंचोगे। तो ऐसे बहुत से लोग हैं जो साधु से दूर रहते हैं और सम्यक दर्शन की खूब चर्चा करते हैं, सम्यक दृष्टि मानते हैं। तो सम्यक दर्शन देने का अधिकार किसको है? सम्यक ज्ञान देने का अधिकार, सम्यक चारित्र देने का अधिकार। अगर आप आचार्य वीरसेन महाराज जो कि सिद्धांत ग्रंथ के मर्मज्ञ कहलाते हैं, धवला आदि टीका में पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है कि ये अधिकार सिर्फ और सिर्फ साधुओं का होता है। तो आज ये सब अधिकार गृहस्थों ने अपने ज्ञान से सब छीन लिए, है ना। तो गृहस्थों ने अपने इतने अधिकार बना लिए हैं कि उन्हें साधुओं की भी जरूरत नहीं है आज। तो कहीं ना कहीं ये मार्ग से लोगों को, अब जो उनके कहने में लोग आ गए, जो उनके फॉलोअर बन गए, तो वो कहीं ना कहीं वो मार्ग से लोगों को वंचित तो कर रहे हैं। तो इस तरह की जो प्रक्रिया चलती है ये भी अपने आप में इस मार्ग से हट जाती है। तो साधु के द्वारा ही सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र दिया जाता है और सम्यक दर्शन ज्ञान चारित्र तीनों चीजें साधु से जुड़ती हैं। अब आप देखो, अगर मान लो सम्यक दर्शन है तो सम्यक दर्शन के आठ अंग होते हैं। आठ अंगों में देखो कि कितने अंग साधु से जुड़े हुए हैं, उसके बिना आपके आठ अंग नहीं पलेंगे। समझ आ रहा? देखो, नहीं, निशंकित निकांक्षित ये सब आठ अंगों के नाम हो गए, लेकिन जो साधु से ही डिपेंड होते हैं, है ना, जैसे निर्विचिकित्सा अंग है, ये साधु के बिना नहीं पलेगा। अब जब आप साधु को ही नहीं स्वीकार करोगे तो आपका निर्विचिकित्सा अंग कैसे पलेगा? समझ आ रहा है? इसी तरह से उपगुहन अंग है, स्थितिकरण अंग है, ये साधु के ही माध्यम से पलते हैं, साधु के पास होने से ही पलते हैं। और वात्सल्य और प्रभावना ये भी साधु के साथ ही इन, इनका इन्वॉल्वमेंट रहता है।
है ना। जो आठ अंगों की बात है, है ना, वैयावृत्ति आदि तो वो तप में चला जाएगा, तो वो भी है। तो कुल मिलाकर के अब जैसे आपका दान है, अब श्रावक का दान धर्म है, तो दान धर्म कैसे बलेगा सामान्य श्रावकों का? सम्यक दर्शन भी है तो भी दान धर्म तो करना है, तो किसके माध्यम से कहाँ करोगे? साधु को आपको मानना नहीं, तो क्या करोगे? आहार दान किसको दोगे? अपने साधर्मी को ही देते रहो, है ना। तो ये आपका जो मुख्य है पात्र दान, वो कभी आपका धर्म बनेगा नहीं। तो बिना साधु के निकट आए हुए तो गृहस्थ का कोई धर्म होता ही नहीं, हो भी नहीं सकता। तो इसलिए कोई भी दान अगर आपको मिलेगा साधु से भी, तो सम्यक दर्शन आपको साधु के सानिध्य से ही पलेगा। आठ अंग आपके सम्यक दर्शन के तभी पलेंगे जब आप साधु को स्वीकार करेंगे। निर्विचिकित्सा तभी पलेगा, उपगुहन स्थितिकरण तभी पलेगा जब ये सब साधु, साधर्मी वात्सल्य आदि जो भाव होते हैं गुणों के प्रति और विनम्रता और वात्सल्य का जो भाव होता है वो भी साधु के साथ ही पलता है। तो ये सब भी तभी पलेगा, है ना। इधर कोई मान लो साधु की प्रभावना है, आपको साधु को ही नहीं मानना तो साधु की प्रभावना भी स्वीकार नहीं करना, तो वो भी नहीं पलेगा फिर आप। तो कुल मिलाकर के हम अपनी खिचड़ी अलग पकाएंगे तो कभी भी हम धर्म के जो मार्ग चले आ रहे हैं उनसे नहीं जुड़ पाएंगे, है ना। खिचड़ी तो अलग पक जाएगी, हम्म, खिचड़ी तो सब पका लेते हैं। जब बीरबल ने भी खिचड़ी पका ली थी तो तुम तो और बड़े बलवान हो, है ना। हाँ हाँ, जब दूर रह करके बीरबल ने भी खिचड़ी पका ली, है? बीरबल की खिचड़ी फेमस है ना, जानते हो ना। हाँ, ऐसी ठंड का मौसम था, है ना, और नदी के किनारे, हाँ, <laughs> और ऊपर जो है किसी बहुत ऊपर किले के ऊपर जो है खिचड़ी रख करके <laughs> और वो बैठा था। हम्म, तो है क्या कर रहे हो कि वाली खिचड़ी पका रहे हैं, समझ आ रहा है ना। तो ऐसी अपनी कुछ भी खिचड़ी पका लोगे तो उससे ना खिचड़ी पकेगी ना कुछ होगा, बस ये है लोगों को भ्रम में डालते रहोगे।
महाराज जी तो ऐसे लोग होते होंगे जो ऑरेंज कपड़ों में घूमते हैं पंद्रह बीस लोगों को लेके डोली बाबा।
हम्म, और भी होते हैं। तो इसलिए ये ध्यान में रखना चाहिए कि साधु की निकटता से ही सम्यक दर्शन होता है, सम्यक ज्ञान होता है और सम्यक चारित्र होता है। तो सम्यक दर्शन अलग से कुछ नहीं होगा अगर आपने साधु के वचनों को नहीं सुना या उनको नहीं कोई भी स्वीकार किया, है ना। इसीलिए जब भी चारित्र की बात आएगी, व्रत नियम संयम की बात आएगी, हमने तो अपने मन से व्रत ले लिए, हमने उन भाई साहब से व्रत ले लिए, हमने उन भैया से व्रत ले लिए, तो भैया से व्रत तो तब लिए जाएं जब कोई दूसरे यहाँ पर कोई ना हो। जब आचार्य होते हैं, साधु होते हैं, तो कपड़ेधारी भाइयों से व्रत लेने की क्या जरूरत पड़ी, समझ आ रहा है? तो ये एक समझना चाहिए कि ये रत्नत्रय का दान है जो साधुओं के द्वारा ही करने को कहा गया है। इसलिए यह प्रासुक परित्यागता का नाम पाता है, क्योंकि ये प्रासुक माने बिल्कुल निर्दोष रूप से ये चीजें होती हैं। सम्यक दर्शन आदि जो गुण हैं इनमें कोई भी दोष नहीं होते हैं और इनके संपर्क से ही आत्मा गुणवान कहलाता है, इनको गुण कहा गया है। तो सम्यक दर्शन आदि ये सभी जब वचनों के माध्यम से दिए जाते हैं तो उनको बिल्कुल निर्दोष रूप से कहा जाता है और वो निर्दोष रूप से स्वीकारने में आते हैं, इसलिए ये प्रासुक कहे जाते हैं। माने रत्नत्रय अपने आप में क्या है? प्रासुक है, क्योंकि उसमें किसी जीव का कभी भी कोई भी वध आदि हिंसा आदि नहीं होती, इसलिए इसको प्रासुक धर्म कहा गया है। हम्म। हम्म। किसका पद्यानुवाद? सभी त्याग में महात्याग है, रत्नत्रय का त्याग कहा। रत्नत्रय ही आत्मधर्म है, धर्म दान बड़ भाग रहा। बड़ भागी जो साधु बना है, उसका ही वह कार्य रहा। प्रासुक का वही परित्यागी, श्रमण बना है आर्य महान। एक और पढ़ लें। हे यादेयवबोधो जम्मि दया संयमस्य वखाणम् उपदेशो सो बड़ियो पासुग परिच्चागदो नाम। पासुग परिच्चागदानाम। क्या कहते हैं? हे और उपादेय, आदेय का मतलब होता है ग्रहण करने, इसका जो बोध है अवबोध ज्ञान, यानी हे उपादेय का ज्ञान, जम्मी वखाणम दया संयमस्य, हम्म, मतलब जिसमें दया और संयम का व्याख्यान हो, जिसमें हे और उपादेय का व्याख्यान हो, ज्ञान हो। उपदेशो सो भड़ियो, वह उपदेश ही प्रासुक परित्याग के रूप में कहा गया है। क्या सुना?
हम्म, जिस उपदेश में जम्मी माने जिस उपदेश में हेय उपादेय का ज्ञान हो और दया संयम का व्याख्यान हो, वह उपदेश करने वाला या वह उपदेश ही प्रासुक परित्याग के नाम से कहा जाता है। तो वही उपदेश हमारे लिए प्रासुक परित्याग इस भावना में आएगा जिस उपदेश में हमें ये दो शर्तें पूरी हो रही हों, या तो कुछ हेय उपादेय का ज्ञान होता हो या हमें कुछ दया संयम का ज्ञान होता हो या भावना आती हो। तो जो आप देखेंगे जब भी कभी उपदेश होते हैं तो आप देखोगे उनमें ये चीजें जरूर होती ही हैं। क्या हमारे लिए जानने योग्य है, क्या हमारे लिए ग्रहण करने योग्य है, क्या हमारे लिए छोड़ने योग्य है, ये सब चीजों का ज्ञान जिस उपदेश में दिया जाए वो हमारे लिए क्या हो गया, प्रासुक परित्याग हो गया। और जिससे हमारे अंदर दया संयम आदि के भाव की वृद्धि हो वो भी हमारे लिए प्रासुक परित्याग हो गया। हमारे लिए नहीं हो गया, उनके लिए प्रासुक परित्याग हो गया, हमने उस प्रासुक परित्याग को ग्रहण कर लिया, तो वही उपदेश प्रासुक परित्याग कहलाएगा। समझ में आ रहा है? जिसमें संयम, ज्ञान, दया, है ना, इन चीजों की वृद्धि हो। तो अब आप समझें कि अगर किसी उपदेश में केवल चुटकुले ही सुनाए जाते हो, <laughs> समझ आ रहा है, और केवल जो है मनोरंजन ही होता हो, तो फिर वो उपदेश कैसा होगा? वो प्रासुक परित्याग की श्रेणी में नहीं आएगा, है ना। तो इसलिए ये ध्यान रखने योग्य बातें हैं। हम जब भी सुने सीखें तो ऐसा नहीं है हमें इंटरेस्ट आ रहा है तो वो चीज सही है, हमें इंटरेस्ट आ रहा है वो चीज सही नहीं होती है। सही चीज में इंटरेस्ट आना सही होता है। क्या समझ में आ रहा है? इन, हमें इंटरेस्ट आ रहा है तो इंटरेस्ट तो हमें उन्हीं चीजों में आएगा जिन चीजों में हमें इंटरेस्ट आता रहा है, है ना। फिजूल की बातों में, व्यंग की बातों में, हास्य की बातों में, है ना, बेवजह की जो बातें होती हैं उनमें हमें पहले से भी इंटरेस्ट था और आज हम फिर सुनते हैं तो फिर आने लग जाता है। तो वो इंटरेस्ट वो हमारे लिए ग्रहण करने योग्य है कि नहीं ये हमें पता होना चाहिए। उससे कोई हमें हेय उपादेय का ज्ञान नहीं होगा। तो इंटरेस्ट सही चीज में आना ये बड़ी चीज होती है।
है ना। वो तो फिर ऐसी बात हुई कि जैसे बच्चे होते हैं तो बच्चों को तो इंटरेस्ट क्या है, जो उनने दुकान पे देखा उन्हें सब में इंटरेस्ट आ जाता है, ये भी टॉफी दिला दो, ये भी बिस्कुट दिला दो, है ये भी दिला दो, वो भी दिला दो। तो वो बच्चे का जैसे इंटरेस्ट हर चीज पे आ जाता है, तो वो इंटरेस्ट सही नहीं माना जाता। तो माँ उसको समझाती, बेटा ये टॉफी अच्छी नहीं, ये बिस्कुट अच्छा नहीं, ये ये वाला पैकेट अच्छा नहीं, है ना। तो अच्छा कहाँ है? अच्छा हम दे देंगे, चल तू दूसरी दुकान पे चल, घर पे चल, तुझे अच्छा दिलाएंगे। समझ आ रहा है? तो इसी तरह से हर बाजार में मिलने वाली चीज जैसे अच्छी नहीं होती, ऐसे ही हर उपदेश आपको अच्छे लग रहे हैं क्या, अरे वो बड़ा बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा मजा आता है, मजा आता है। तो मजा आने का मतलब क्या, कुछ आप सीखते भी हो कि नहीं, कुछ हेय उपादेय का ज्ञान होता है कि नहीं, कोई दया धर्म की बात होती कि नहीं, कोई संयम आदि के भाव की वृद्धि होती कि नहीं, कि बस वैसे एंटरटेनमेंट होता है। तो ये जो होता है ये सीखने की चीज है। तो आप भी एक तरह से फिर धर्म के क्षेत्र में बच्चे रहे। वो जैसे बच्चे होते हैं वो अपने क्षेत्र में बच्चे हैं, तो आप भी धर्म के क्षेत्र में फिर बच्चे ही बने रहे, है ना। कि हमें बस जो अब हमें हास्य की चीज अच्छी लगती है, कि चुटकुले अच्छे लगते हैं, तो हमें वही अच्छा लगता है। तो उससे धर्म का आवरण अगर इस पर चढ़ करके आप इस तरीके के चुटकुले को धर्म समझेंगे तो चुटकुले का नाम धर्म नहीं होता है। धर्म अपने आप में अलग चीज है, जिससे हमारे अंदर दया, संयम, हेय उपादेय के भाव पैदा हो, उसका नाम धर्म होता है। ऐसे धर्म को सुनने से ही उस धार्मिक की वह जो वाणी है वह उसका प्रासुक परित्याग कहलाएगा, और उस प्रासुक परित्याग से दूसरों का हित होगा जो उसको ग्रहण करेगा, है ना। तो इसलिए यहां पर यह बात है कि चूंकि उपदेश की बात आ गई तो उपदेश तो सभी देते हैं, तो उपदेश में होना क्या चाहिए, हम्म, कंटेंट क्या होना चाहिए, तो वो कंटेंट यहां पर बताया जा रहा है कि हमें जिससे कुछ ज्ञान मिले, आत्मा का, शरीर का, कुछ हमारे अंदर भावनाएं परिवर्तित हों, कुछ हमारे अंदर सम्यक ज्ञान की वृद्धि हो, कुछ हमारा इंटरेस्ट, हम्म, भगवान। अब आजकल कितने ही उपदेशक हैं, कोई सच्चे भगवान की बात ही नहीं करते। क्या क्यों नहीं करते? कि भैया किसी को बुरा लगेगा कि भाई हमारे भगवान झूठे हैं क्या। अरे भाई जब तक तुम सही बात नहीं बताओगे तो जिसको बुरा लग रहा है वो भी तो कम से कम सीखेगा कि भाई सही क्या होता है, गलत क्या होता है। तो बुरा और भला इस पर डिपेंड नहीं करता है कि आप क्या बता रहे हो। आप उसको बुरे ढंग से बताओगे तो किसी को बुरा लगेगा।
अगर आप अच्छे ढंग से किसी को समझाओगे तो कितना ही कोई भी व्यक्ति कितना ही आग्रह रखने वाला होगा, कम से कम एक बार सुनेगा तो उसके मन में ये तो आता है कि नहीं भाई, बात तो कहीं ना कहीं इनकी सही है। तो बताने की हमारे अंदर जो एक शैली होती है वो अलग चीज है, लेकिन हमारे अंदर बताने का जो भाव होना चाहिए कि हमें क्या बताना है वो हमें कम से कम पता होना चाहिए, हमें सही चीज बताना है। बुरा और भला तो कहीं ना कहीं किसी को तब लगता है जब हम किसी को बुरे तरीके से बताते हैं, जब हम किसी को बिल्कुल ही गलत कहें या हम झूठा कहें या हम किसी को गाली दें या हम किसी के लिए अपमान करें तो वो बुरा लगता है। जब आप उसको लॉजिकली सही चीजें बताओगे तो कोई भी किसी भी तरह का सुनने वाला होगा तो वो हर चीज को समझेगा, सुनेगा कि भाई हाँ ये चीज गलत है, ये चीज सही है, ये भी लॉजिक है, अब इसका हम कोई आंसर देना नहीं जानते हैं तो हमें कुछ ना कुछ अपने अंदर ज्ञान और बढ़ाना चाहिए कि हम इसका आंसर दे पाए। तो आदमी तब सीखता है कोई चीजें। तो हम सही चीज जब देंगे तभी तो कोई सही मार्ग चलेगा। तीर्थंकरों ने तो हमें रत्नत्रय दिया, सम्यक दर्शन ज्ञान आदि का मार्ग दिया, और यहाँ हमारे पास सम्यक दर्शन का कोई भाव ही नहीं है, हाँ, सम्यक ज्ञान की कोई बात ही नहीं है। तो ऐसी स्थिति में फिर वो धर्म का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। तो धर्म का मार्ग कैसे चलता है? जो भी लोग सुनने वाले होते हैं वो सभी आत्माएं ही होती हैं, दीवालों को नहीं सुनाया जाता है, समझ आ रहा है? कैमरों को नहीं सुनाया जाता है। सुनने वाले कौन होते हैं? आत्माएं होती हैं, और आत्माओं में ज्ञान होता है। हम्म, जिनके अंदर ज्ञान होगा तो उनके अंदर ही विचार आएगा, भावनाएं होंगी, तो उनकी भावनाएं उस रूप में बने कि हाँ जिनवाणी सुनने में आज हमें बड़ा अच्छा लगा। बस इतना भी अच्छा लग गया तो कम से कम उसने पहले कभी जिनवाणी नहीं सुनी थी या जिनवाणी सुनने में कभी उसका मन नहीं लगता था, अब तो उसको थोड़ा सा मन तो लगने लग गया, तो यही अच्छा बहुत है। समझ में आ रहा है ना? तो इस तरह की जो अच्छाई अपने अंदर पैदा होती है, यही हमारे लिए भीतर से आत्महित की एक शुरुआत होती है। इसलिए जो भी उपदेश हैं, व्याख्यान हैं, वो व्याख्यान इसी बात पर निर्भर करते हैं कि ये प्रासुक परित्याग के रूप में है या नहीं है। समझ में आ रहा है ना? सब कुछ सरल भी है और क्लियर भी है, है ना? वह उपदेश ही प्रासुक माना, जिसमें जीव दया का ज्ञान, संयम पथ पर बढ़ने की ये रुचि बढ़ता जाए सम्यक ज्ञान। हेय रहा क्या उपादेय क्या, यह विवेक विज्ञान बने, भेद ज्ञान भी बढ़ता जाए, शिव पथ का सम्मान बने, शिव पथ का सम्मान। चलो आज के लिए इतना ही पर्याप्त है।